आप देख रहे हैं समाचा एटुजेट जिस पावन धर्ती की जहां कलम और तलवाद दोनों के ही धनी वीर सपूतों ने देश को आजात कराने के लिए अपने प्राडों की आहुती देदाली जिन गाव में विकास की गंगा वहनी चाहिए उन गाव में टैंड्रियों का दूसित पानी बैता है ऐसे में समाचे टुजेट की तीम में एक मुहिम छेडी जिन गाव में विजली पानी की समस्या होगी उसको प्रमुक्ता से दिखाएगा इसी कड़ी में जब टीम पुर्वा के सिंग पूर गाव पहुँची तो हकीकत कुछ और ही निली विदूती कर्ड योजना के तहर सिंग पूर गाव में विदूती कर्ड पंदे अगस 2017 को ही हो गया था लेकिन लाइट आज तक नहीं पहुची ग्रामेयों का रोफ है कि नेता चुनाओ में बादर तो कर लेते हैं लेकिन पूरा नहीं करते हैं वहीं जब बिजली विवाग को चर्दिकारियों से पूछा गया तो उन्होंने जल्दी खंबे लगवाने की बात कही क्या नाम है आपका अजे सिंग क्या करते हो गाव में बिजली है यह जो खंबे लगे हैं कब लगे थे पंदरा अगर्ट और उसके बाद उसके बाद अब तक तार नहीं किचे अच्छा खंबे ठीक लगे हुए हैं ठीक का सब अगरम अगरम घड़े मैं तुर्ण जांच करवा रहा हूं और इसके लिए प्यासा से व्रंता को पत्र लिग रहा हूं कि इसको सीगरी भावरा आप आल योजना में शैनित्राजर के पोर्ट रहे हैं कि मुझे जो ग्राम रिपोर्ट आप लाके दे रहे हैं इसके लिए में बहुत जो नहीं बाद आपको और आपकी चैनल को दूसरी बात पिछली सरकारों में जो वाते किये जाते थे वो सुथ हवा हवाई था कोई भी कार किसी भी प्रकार का पूरा नहीं है और अगर वो हुआ तो ब्रस चार के चाहावा में चड़ गया तो इसलिए मैं कहना चाहता हूं जो सरकार मुमाने मुख्यमंत्री योगी अधितनाथजी है अगर रुप्तदान मंत्री हैं उनका ठाट वर्स में और प्रदेश में जो चल गां छूट गये हैं पहले बात तो कोई नहीं रहा जो छूट नहीं रहा है जो जल से जल सामीं करके और उस गाओं में जल्द से जल्द विजली पहुँचाने का काम किया जारा है बहुत तेजी से हमारा लक्सी 2018 तक इस 2018 तक हर गाओं में विजली पहुँचाने का काम हुए और आममबा सिंग्पो गाओं का खेतो बरश्टा-चार उसमें हुआ था क्या शोरो穷, और जहांजवकरों, जो भी कम्पनी है थी, उससे तूली का भी बिया घएा है और मैंने इस समिद विघ्ली व्लक क्या दिखाजियों से बेटर करके उस गाओं को औो चम्यानने दो-तीम गाओं मैं तो उस गाउं को मैंने जोडने का और उस गाउं में विजिये मक्ताने का सबसे गाउंबालों से जवादा दिया और अधिकार्यपूर मैंने कहा यह ज़द विजिकों नहीं है स्वागत है हम जन्पद उन्नाओं के पुर्वा विधान सभा कि चमियानी ग्राम सभा का एक ऐसा मजरा सिंगपूर है वहाँ पर खड़े हैं और हमारे पीछे देख सकते हैं तमाम सारे ग्रामीड हैं और ग्रामीडों का जो दर्द है वो हम उन्हीं की जुबानी से सुनना च और कई बार खबर का असर भी समाचार एट हुजेट की टीम ने दिखाया है आज उसी कड़ी में हम सिंगपूर में प्रवेस कर चुके हैं सिंगपूर एक ऐसी ग्राम सभा है जहां लोन नभी पडोस में बहती है वहाँ टेनरियों का पानी आता है जहरीला पानी यहां का है पूरे गाउं में पीने योगे पानी नहीं है लोग बिकलांग हो रहे हैं आसमय विमारी से गरसित हो रहे हैं यहां पर बिजली के समस्या एक विशाल दानव की तरह मुहबाय खड़ी है देश को आजाद हुए तो सन 1947 को हुआ था लेकिन यहां के लोग आज भी मानसिक हैं हम बात कर रहे हैं विजली विभाग की तो विजली विभाग किस तरह से उदासीन है किस तरह से यहां के लोगों के साथ सौतेला विवहार किया जा रहा है सन 1947 के बाद से आज तक यहां के लोग चिराग के तले अपना जीवन बसर कर रहे हैं वैसे तो यहां के लोग इस गौण सभा के उपेच्छा होती है जबके मानिय मुख्यमंत्री योगी आदित्यानाथ ने सुराज योजना के तहट इस गौण सभा चम्यानी गौण सभा को जो है चैनित किया था और सिंगपुर भी उसी का एक हिस्सा है हम यहां के कुछ ग्रामीडों से बात करेंगे औ और उनके दर्द को उनहीं की जुबानी सुनेंगे हमारे बेच में कुछ लोग हैं जो आप से बात करेंगे बाबा जी हमारे बीच में खड़े हैं यह बताएए आपका क्या नाम है विशंभार नाथ जी यह बताएए आपके गाउं की क्या समस्या है हमारे गाउं में सबसे यहां जब कभी चुनाओं लड़ने के लिए नेता आते हैं वह अश्वाशन देते हैं और उसके बाद आप लोगों ने कभी उनसे पूछने की जम्मत्साई कई बार उनसे बात भी कहें लेकिन दुबारा कोई आता नहीं आश्वाशन देख क्या लाजाता तो अभी आपने द होता है तो उसको ऐसी निगाहों से देखते हैं कि जैसे कि हम अपनी पीड़ा उनको बताएंगे तो वह सासन प्रसासन तक जाएगा तो साइद उनकी पीड़ा को लोग सुनेंगे और साइद समाधान होगा इसी बीच में हम अगले दादी जी हमारे पास खड़ी हैं हम उनस को खंभे गार करके चली गई थी यहां की कंपनी और आज तक पलट की नहीं देखा है क्या कहना चाहेंगी यह जो खंभे लगे हुए तहले तो आप अपना नाम बताएए क्या नाम है आपका मालती जी यह बताएए क्या समस्या है यह विजली के खंभे आप तक काल भाइस देख रहे हैं यहां बच्चे भी गिर के चोट खा सकते हैं और इन तमाम सारे जो अपवाद है इस सब का जिम्मेदार कहीं कहीं सासन प्रसासन है हम अपने समाचार चैनल के माध्यम से सासन को आउगत कराना चाहते हैं कि अगर समय रहते यह जो समस्याएं हैं इनको अगर दूर किया गया तो साइद यह लोग जो है आजादी का जो धिनोरा पीट रहे हैं यह वाकई जो है यहां गाओं में कस्वों में आज भी जो है लोग चिराक तले अपना जीवन यापन कर रहे हैं हम बात करेंगे यहां के प्रधान प्रतिनिधी सुरेंदर जी हमारे बीच म समस्चाओं के लिए आप हमेशा खड़े रहते हैं कोई सुने चाहें न सुने मैं मंदिर के घंटे की तरह जो है जगाता रहूंगा इस प्रयास के लिए आपको बहुत-बहुत बढ़ाई यह बताई इस गाओं के विसे में क्या बताना चाह रहा है इस गाओं हमारी गाओं हैं कई लोग यहां से विकलांग भी हो चुके हैं तो ऐसी समस्चा सबसे पहले आरो आरो लगवाए जाएंगा कई नेताओं से कहा गया वादा लेते लेकिन वह भी पलटकी नहीं देखते हैं इसके लिए मैंने लिखित वह मौकिक कई बार सिकायद भी की हर जगे दिया ले के बाद कई मजरों में तो विजली आई कई काम हुए लेकिन सिंगपुर ऐसा गाउं है जहां तक कोई भी काम ने हुआ ठीक है जानकारी के लिए बहुत वह तो आपका धन्यवाद और सबसे बड़ा धन्यवाद जो समाचार एटुजेड को आप गली आजादी का धिनोरा पीट रहे हैं यह वाकई जो है यहां गाउं में कस्वों में आज भी जो है लोग चिराक तले अपना जीवन यापन कर रहे हैं हम बात करेंगे यहां के प्रधान प्रतिनिधी सुरेंदर जी हमारे बीच में खड़े हैं हम इनको धन्यवाद देंगे इन्होंने चैनल का कई की बार सहयो किया है और जो मूल समस्याएं हैं वहां तक हमको पहुंचाने का काम किया है सुरेंदर जी सबसे पहले तो हम आपको धन्यवाद देंगे आप ऐसे निष्ठावान प्रतिनिधी हैं जो कि जल समस्याओं के लिए आप हमेशा खड़े रहते हैं कोई सुने चाहे मैं मंदिर के घंटे की तरह जो है जगाता रहूंगा इस प्रयास के लिए आपको बहुत-बहुत बढ़ाई यह बताए इस गाउं के विसमें क्या बताना चाह रहा है इस गाउं हमारी गाउं पंचायत का गाउं है मजरा है सबसे पिछड़ा मजरा है यहां तो ना तक कोई पहला uls भी पिजली की विस्ता ना पानी की विस्ता पानी सब से जयाधा प्रस्प्रफूशित सीत है ए्स लोग बगल में लोग नदी है गाउं के नार Forsch में पानी रहता हुं इससे जो है काफे गाउंग कि आदमी बीमार रहते हैं कई लोग यहां से बिकलांग भी हो चुक पहुआ है कि लगता है मीडिया आपका कहीं सहयोप कर पा रहे नहीं जी मीडिया बराबर सहयोप कर रहे यह तो जिद ने उससे कई बार हम यहां से समाचार गया उसके बाद कई मज़रों में तो बिजली आई कई काम हुए लेकिन सिंगपुर ऐसा गाउँ है जहां तक कोई भ करके आए हैं उसके लिए आप समस्या तक हम को पहुंचाने का कारे कर रहे हैं इसके लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद और अभी आप देख सकते हैं कि ये कोरा छलावा योगी जी ये आपकी प्रजा है योगी जी ये आपकी प्रजा है 2019 सर के उपर तंडव कर रहा है अ इंदर में दुबारा से विराजमान होने का आपका सपना सपना ही बनकर रह जाएगा नहीं तो कृपया ध्यान दे और इस तरफ यहां बिजली भाग के जो धूर्थ करमचारी हैं उनको जगाने का काम करें और जो पानी से समधे समस्याएं हैं उनको दूर करें लोगों की आर उनकने का काम यही जनता करेंगी यही जनार्दन करेंगी यहीं तमाम सारी जानकारियों के लिए मैं धिरेंदर सिंग तवन समाचार एटुजड के लिए उनना हो आप देख रहे हैं समाचार एटुजड